नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Focus Education के इस यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आप सब जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाती है। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ, जो बातें मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको आज बताना चाहता हूँ दोस्तों, वह आपके हित की बात है। इनमें वो विद्यार्थी भी शामिल होंगे जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किसी भी स्टेट लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। इस यह वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए भी है जो आगामी समय में यूपी ट्रिपल एस सी की, उत्तर प्रदेश की किसी भी भर्ती को देखना चाहते हैं या आगामी समय में जो भी नई भर्ती निकलना, निकलने वाली हैं उनको देखना चाहते हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे और शेयर करें। दोस्तों, इसे इतना शेयर करें कि जो मैं इस वीडियो के माध्यम से जो बातें अपनी रखने वाला हूँ वो माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुँच जाए। आज के टॉपिक का हमारा विषय है जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहता हूँ, यूपी ट्रिपल एस सी की जो पेट परीक्षा है उसको लेकर ध्यान से सुनेंगे। यूपी ट्रिपल एस सी की जो पेट परीक्षा है इसका अर्थ होता है पात्रता परीक्षा। हमारे उत्तर प्रदेश में एक यूपी टेट के नाम से भी एक पात्रता परीक्षा होती है, जैसा कि आप सब जानते होंगे, और वह भी एक पात्रता परीक्षा है। लेकिन दोनों में एक जो विशेष अंतर है दोस्तों, वो ये है कि जो यूपी टेट की परीक्षा है उसमें एक निश्चित या कह सकते हैं न्यूनतम कट ऑफ निर्धारित किया गया है। यह वह न्यूनतम कट ऑफ है जो विद्यार्थी उस न्यूनतम कट ऑफ को पा लेता है या उससे ज़्यादा अंक हासिल कर पाता है तो वह पास माना जाता है, और वह उसके अलावा फिर उसे आगामी जो उसकी सुपर टेट की परीक्षा होती है उसमें उसको एलिजिबल किया जाता है। यानी कि ऐसा मान सकते हैं, उदाहरण के लिए आप ऐसा समझिए, यूपी टेट की परीक्षा में सामान्य वर्ग के विद्यार्थी को यदि 150 में से और नब्बे नंबर ला पाते हैं जो विद्यार्थी, वो पास माने जाते हैं। और उस टेट से जो भर्ती निकलने वाली हैं उनमें वो बैठ सकते हैं, एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसे हम पात्रता परीक्षा कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक निश्चित कट ऑफ निर्धारित की गई है दोस्तों। लेकिन बात करते हैं UP triple S C PET की। यह भी एक पात्रता ही परीक्षा है, लेकिन दोस्तों मैं बता देता हूँ, पात्रता परीक्षा का अर्थ होता है कि पेपर के संपूर्ण अंक में से एक निश्चित कट ऑफ निर्धारित की जाती है, एक निश्चित कट ऑफ की सीमा रखी जाती है। उतना स्कोर करने वाला जो विद्यार्थी है उसे पास या पात्र माना जाता है। लेकिन पेट परीक्षा में ऐसा कुछ भी नहीं है। पहले तो इसे पात्रता, हम पात्रता परीक्षा नहीं कह कहा जा सकता, हमारे द्वारा इसे पात्रता परीक्षा कहा ही नहीं जा सकता, क्योंकि यहाँ पर एक निश्चित कट ऑफ नहीं है। उदाहरण के लिए समझिए, एक विद्यार्थी पेट की परीक्षा देता है और उसे परीक्षा में सौ में से सत्तर अंक प्राप्त होते हैं, जो कि अपने आप में एक अच्छा स्कोर माना जाता है। एक साल से वह भर्ती का इंतज़ार कर रहा है और तैयारी कर रहा है, चाहे वह किसी भी जाति वर्ग का क्यों ना हो। प्रत्येक विद्यार्थी के साथ उसके माता-पिता की जो उम्मीदें हैं उससे जुड़ी होती हैं, जैसा कि आप सब जानते होंगे। और जैसे ही सरकार एक भर्ती निकालती है तो मान मान लीजिए उदाहरण के लिए एक हज़ार पद पर भर्ती निकलती है, तो जैसा कि यूपी ट्रिपल एस सी ने अपनी पद्धति बनाई है कि भर्ती का पंद्रह गुना वो उठाते हैं, तो मान के चलिए एक हज़ार का पंद्रह गुना जब वो उठाएंगे तो पंद्रह हज़ार बच्चे ही मुख्य परीक्षा देंगे। यानी कि दोस्तों इसका अर्थ है, दोस्तों इसका अर्थ यह है कि आयोग के द्वारा पदों का पंद्रह गुना विद्यार्थी ही मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। आप जानते होंगे उत्तर प्रदेश में इतनी जनसंख्या है जैसा कि भारत के अन्य स्टेट में नहीं है।
जब पंद्रह गुना विद्यार्थी बुलाए जाएंगे तो पहले यही बात यहाँ पर क्लियर हो जाती है कि पहले तो बच्चों को मुख्य परीक्षा देने का अवसर ही नहीं मिलेगा। दूसरी बात, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से यह पूछना चाहता हूँ, ऐसे तो बच्चे मुख्य परीक्षा ही नहीं दे पाएंगे, रोजगार की तो बात दूर की रही। मेरा कहने का अर्थ यह है कि माननीय मुख्यमंत्री जी एक ऐसी निश्चित कट ऑफ PET में निर्धारित करवाइए, चाहे वो सौ में से पचपन हो, चाहे वो सौ में से साठ हो, चाहे वह अंक सौ में से पैंसठ भी हो सकते हैं। इससे क्या है कि इससे जो विद्यार्थी upsssc_pet की परीक्षा की तैयारी कर रहा है, उस विद्यार्थी के जो माँ-बाप हैं, उनकी जो उम्मीदें जुड़ी हुई हैं उनसे, वो फिर उस निश्चित कट ऑफ को देखते हुए तैयारी करेगा। और यदि वह कट ऑफ पार कर जाता है तो एक ऐसा सिस्टम निर्धारित करिए, एक निश्चित कट ऑफ बनवाइए ताकि अधिक से अधिक संख्या में बच्चे मुख्य परीक्षा दे सकें। चयन दूर की बात है कि चयन किसका होता है या नहीं होता है, वो बाद की बात है, लेकिन मुख्य परीक्षा में मेरा कहने का अर्थ है कि किसी भी जाति वर्ग का कोई भी विद्यार्थी हो, चाहे सामान्य वर्ग का हो, चाहे अनुसूचित जाति का हो, चाहे ओबीसी का हो, चाहे अनुसूचित जनजाति का हो, सभी बच्चों ऐसी कट ऑफ बनाइए कि ज़्यादातर विद्यार्थी मुख्य परीक्षा दे सकें। प्रत्येक परीक्षा के लिए अलग से हर बार कट ऑफ नहीं, नहीं बननी चाहिए। यानी कि ऐसी पद्धति मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए कि जो हर भर्ती के लिए एक अलग से कट ऑफ बनती हो। उदाहरण के लिए आप ये मानिए, एक विद्यार्थी सौ में से PET में चौरासी नंबर लाता है और मेरे हिसाब से सौ में से चौरासी नंबर अपने आप में बहुत ही बढ़िया हैं और एक्सीलेंट श्रेणी में वो माने जाएंगे। और वहीं कुछ पद निकाले जाते हैं गवर्नमेंट की तरफ से और वहाँ पर कट ऑफ पिचासी या छियासी पर लगा दी जाती है। तो मेरा कहने का अर्थ ये है कि चौरासी नंबर लाने वाला विद्यार्थी, चौरासी नंबर लाने वाला विद्यार्थी भी मुख्य परीक्षा नहीं दे पाएगा, जबकि उसने वह PET की परीक्षा एक साल पहले दी है और एक साल से वो भर्ती का इंतज़ार कर रहा है। अब आप ये समझिए कि एक एक्सीलेंट विद्यार्थी चौरासी नंबर लाने के बाद भी मुख्य परीक्षा में नहीं बैठ सकता, क्योंकि हर बार परीक्षा, हर बार नई भर्ती के लिए एक नई कट ऑफ निर्धारित की जाती है। माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा मेरा आपसे निवेदन है, माननीय मुख्यमंत्री जी मेरा आपसे निवेदन है कि आप upsssc_pet की परीक्षा में एक निश्चित कट ऑफ निर्धारित करवाइए, चाहे वह कट ऑफ 100 में से 55 हो या 60 हो या 65 हो या 70 हो, कुछ भी हो सकती है, क्योंकि बच्चा फिर उसी को देखते हुए तैयारी भी करेगा। इसका वीडियो बनाने का मेरा एक ही उद्देश्य है कि मुख्य परीक्षा में अधिक से अधिक विद्यार्थी प्रतिभाग कर सकें, अधिक विद्यार्थी मुख्य परीक्षा दें, ताकि उनके अंदर जो एक जो परीक्षा नहीं दे पाते हैं, नहीं दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे इस, इस तरीके की पद्धति से जो अभी चल रही है, तो उनके अंदर ग्लानि का जो अनुभव ना हो। मेरा इस वीडियो बनाने का उद्देश्य यह है कि मैंने कुछ ऐसे विद्यार्थियों से बात की है जो सीटों का 15 गुना पद्धति से नाराज़ हैं। मैंने इस वीडियो के माध्यम से जो ज़मीनी स्तर की सच्चाई है उत्तर प्रदेश में, उसे बताने का प्रयास किया है। आशा करता हूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी मेरे द्वारा बताई गई बातों पर आप ध्यान देंगे और एक निश्चित कट ऑफ निर्धारित कराएंगे, ताकि हर जाति का बच्चा, विद्यार्थी उत्तर प्रदेश की भर्तियों में जो upsssc के माध्यम से कराई जाती हैं, निकलती हैं, तो अधिक से अधिक संख्या में मुख्य परीक्षा में भाग ले सकें, ताकि उनके अंदर जो ग्लानि की भावना है वो ना आए। दोस्तों, ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये सभी विद्यार्थियों को ध्यान में रखते हुए है, जो वर्तमान में upsssc की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी है, जो आगामी परी-, आगामी समय में इसकी तैयारी करने वाले हैं ये उसके लिए भी है। इसीलिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, शेयर ज़रूर करें, इसे इतना शेयर करें कि हो सकता है कि माननीय मुख्यमंत्री जी तक मेरी ये आवाज़ पहुंच जाए। धन्यवाद।